Hello everyone, welcome to Kiara success shot. Kiara success shot में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो UP triple S C junior assistant 2016 के इंटरव्यू की प्रिपरेशन में आज है हमारी क्लास नंबर फिफ्थ। तो क्लास नंबर फिफ्थ में जैसा कि आपको पता है कि मैंने अभी जो चीज़ें आपको बताई हैं, कल के वीडियो में जो खास मैंने चीज़ें बताई थी आपको कि आपको क्या-क्या चीज़ें पढ़नी हैं जो कि मेरे वीडियोस से आपको अवेलेबल हो जा रही हैं। इसके साथ ही बहुत सारी चीज़ें अभी और बच रही हैं, ठीक है। जैसे कि मैं आपको बताई बता दूं कि आईपीएल हुए थे तो आईपीएल में भी जो है विनर्स कौन-कौन से रहे हैं, कौन-कौन टीम रही है और किसे किसे जो है अवार्ड्स दिए गए, और भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो कि आपको बतानी है, लेकिन वीडियोस उनके अवेलेबल हैं, आपको मेरे चैनल पे मिल जाएंगे, लेकिन फिर भी मैं वो सारी चीज़ें आपको रिमाइंड कराऊंगी ताकि आपसे वो सब चीज़ें छूट ना जाएँ। आज का वीडियो जो बेसिकली है वो इसलिए है कि मैथ्स एक ऐसा सब्जेक्ट होता है जो आप देखोगे तो जैसे अगर कोई बच्चा आज की डेट में अगर बीएससी भी किया हुआ है, ठीक है, बहुत से बच्चे बीए करते हैं, बहुत से बच्चे बीकॉम करते हैं, बीबीए करते हैं, बीटेक करते हैं, ठीक है। तो बहुत सारे बच्चे होते हैं ग्रेजुएशन में वो लोग डिफरेंट डिफरेंट फील्ड जो है वो लेते हैं। लेकिन अगर ट्वेल्थ, जैसे कि आपको पता है कि जैसे ग्रेजुएशन बहुत सारे लोग जो है सर्टिफिकेट्स अपने वहाँ नहीं लगाते हैं, ठीक है। और कुछ सारी क्वेरीज भी आई थी कि मैंने बीटीसी किया है या बीएड किया है तो हमें अपनी मार्कशीट ले जानी है कि नहीं। ये डिपेंड करता है आप पे, आप वहाँ पे अपनी क्वालिफिकेशन क्या दिखाना चाहते हो, ठीक है। जो भी लास्ट क्वालिफिकेशन होती है आपके जूनियर असिस्टेंट के एग्ज़ाम के लिए, अगर आप सिर्फ वहीं तक दिखाना चाहते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, आप सिर्फ वहाँ तक की मार्कशीट ले जाएँ। अगर आप वहाँ बताना चाहते हो कि आपने डिफरेंट अलग-अलग और भी डिग्रीज ले रखी हैं एक्स्ट्रा, तो अगर आप वो बताना चाहते हो तो उसके लिए भी प्रिपेयर रहिएगा, क्योंकि क्वेश्चन फिर वहाँ से भी उठेंगे, है ना। अगर किसी ने बीटेक किया हुआ है, बीटेक तो छोड़ दो, वो तो आपकी ग्रेजुएशन की डिग्री ही मानी जाएगी। अगर किसी ने बीएड किया हुआ है, बीटीसी किया हुआ है, इसके अलावा एमबीए किया हुआ है या फिर और भी डिग्रीज़ ली हुई हैं, एमएससी हैं, एमए हैं, तो वो एक स्पेशलाइजेशन हो जाता है सब्जेक्ट में। और रही बात बीएड बीटीसी की, तो बीएड बीटीसी में अगर आप करते हो, अपना मार्कशीट वहाँ लगाते हो, सबमिट करते हो, वहाँ शो करते हो कि आपने किया हुआ है, बीएड किया है, बीटीसी किया है, तो एक क्वेश्चन ये भी बनेगा कि अगर आप बीएड किए हुए हैं तो उसके सब्जेक्ट से भी आपसे कुछ ना कुछ पूछा जा सकता है, साइकोलॉजी से रिलेटेड, या फिर क्या चीज़ें लेके आपने पढ़ा है, तो टीचिंग लाइन में आप क्यों नहीं गए, या फिर बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि पूछी जा सकती हैं, तो उसके लिए भी आपको प्रिपेयर रहना होगा, ठीक है। फिर आती है बात नेक्स्ट, मैं जो बता रही थी आपको मैथ्स वाली बात। तो मैथ्स जैसे ट्वेल्थ में बहुत सारे लोग जो हैं वो मैथ्स लिए होते हैं, है ना। उसके बाद से वो अलग-अलग जो है अपना अपना जो है रास्ता चुनते हैं पढ़ने के लिए। तो मैथ्स से रिलेटेड किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, मैं आपको कुछ चीज़ें जो कि मैंने खुद से नोट की थी, ठीक है, तो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो मैं आपको बताना चाहती हूँ और हर बार मैं बताती हूँ, तो आज आप लोगों को भी वो मैं शेयर कर रही हूँ आप लोगों के साथ। तो जो भी लोग वीडियो पे पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और कमेंट करके ज़रूर से बताया करें कि आप लोगों को ये जो वीडियोस बनाए जा रहे हैं वो कितने बेनिफिशियल हो रहे हैं, क्योंकि अभी तक जितनी चीज़ें मैंने आपको बताई हैं उससे आप लोग अगर अगर आप लोग एकदम वाइजली पढ़ रहे होगे ना तो आप लोगों का काफ़ी कुछ तैयार हो चुका होगा अभी तक, ठीक है। वीडियोस जबकि आज की पाँचवीं ही क्लास है, लेकिन तब भी आपका काफ़ी कुछ तैयार हो गया होगा, आपको खुद से लग रहा होगा कि आपने काफ़ी कुछ तैयार किया है और ये सारी चीज़ें पूछी जाती रही हैं। मेरा खुद का भी एक्सपीरियंस है और बाकी आप कमेंट्स में भी देख सकते हो, बहुत सारे बच्चों ने इंटरव्यूज़ दिए हैं स्टेनोग्राफर के एंड लोअर टू के, तो उनके कमेंट से भी आपको बातें चीज़ जो है पूरी मालूम चलेंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। छोटी छोटी चीज़ें हम हमेशा रोज़ के वीडियोज़ में देखेंगे, तो आज का जो वीडियो है स्टार्ट करते हैं फुली। तो चलिए, सबसे पहली चीज़ कि किसी भी चीज़ पे कोई भी सब्जेक्ट है ना, तो जैसे फिजिक्स आप पढ़ रहे हो, केमिस्ट्री पढ़ रहे हो, मैं हर चीज़ आपको बताती जा रही हूँ। ये मत सोचना कि यार मेरा सब्जेक्ट नहीं है तो हम क्यों इसको जो है देखें या सुने, है ना, कि मेरा सब्जेक्ट नहीं है। लेकिन आपको जैसे मैथ्स से जिस तरह से क्वेश्चन राइज होंगे ना, वैसे आपके सब्जेक्ट से भी होंगे। मैं सबके सब्जेक्ट से कुछ कुछ ऐसी चीज़ें बताऊंगी, लेकिन आपको देखने से फ़ायदा ये होगा कि आपके सब्जेक्ट में किस तरह के क्वेश्चन उठ सकते हैं, ये आपको मालूम चलेगा। जैसे पूछा जाता है कि फादर ऑफ मैथमेटिक्स, ठीक है, वैसे ही फादर ऑफ फिजिक्स होता है, फादर ऑफ बॉटनी होता है, फादर ऑफ जियोलॉजी होता है, फादर ऑफ केमिस्ट्री होते हैं, वैसे बहुत सारे होते हैं, ठीक है। तो अपने अपने सब्जेक्ट के लिए आप ये क्वेश्चन तैयार करेंगे तो फादर ऑफ मैथमेटिक्स कौन होते हैं, तो ग्रीक मैथमेटिशियन हैं आर्किमिडीज़, ठीक है। फादर ऑफ मैथमेटिक्स कहा जाता है ग्रीक मैथमेटिशियन आर्किमिडीज़ को, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट है father of maths in India. तो एक वो बात होती है जो कि father of mathematics in the world level, और एक आती है बात father of mathematics in India. तो भारत में फादर ऑफ मैथमेटिक्स कहा जाता है आर्यभट्ट को, ठीक है। आर्यभट्ट को फादर ऑफ मैथमेटिक्स कहा जाता है, ये आप ध्यान रखेंगे। और एक मिनट में यहाँ ज़रा पेन ऑन कर लूँ। ओके, नेक्स्ट हमारा आता है फर्स्ट डिस्कवर्ड मैथमेटिक्स। मैथमेटिक्स को सबसे पहले किसने जो है डिस्कवर किया था? तो मैथमेटिक्स को सबसे पहले डिस्कवर किया था पाइथागोरस ने, ठीक है। पाइथागोरस ने सबसे पहले मैथमेटिक्स को डिस्कवर किया था। इसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन है who invented zero, ठीक है, यानी कि ज़ीरो को फर्स्ट टाइम किसने यूज़ किया था। अगर बात आती है, देखो ये क्वेश्चन जो है बहुत कन्फ्यूजन वाला है, सबको पता नहीं होगा, लेकिन आज आप लोग जानोगे। Who invented zero, used first मैंने ब्रैकेट में लिखा है, तो ये इसका आंसर है ब्रह्मगुप्त, ठीक है। यानी कि इन्वेंट करना कोई चीज़ और कोई चीज़ को डिस्कवर करना दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं, ठीक है। इन्वेंट किया गया था, यानी कि ज़ीरो को किसने सबसे पहले यूज़ किया था, वो किया था ब्रह्मगुप्त ने, बहुत पहले की बात है। नेक्स्ट आपका है who discovered zero. Discovered किसने किया था, वो किया था जिन्हें हम कहते हैं फादर ऑफ मैथमेटिक्स, जो कि इंडिया से हैं, वो है आर्यभट्ट। यानी कि डिस्कवर का मतलब क्या होता है कि कोई चीज़ जो कि पहले से मौजूद हो उसको लोगों के सामने लेके आना, वो डिस्कवर कहलाता है। इन्वेंट मतलब किसी चीज़ को पहली बार इन्वेंट करना, पहली बार प्राप्त करना, कोई चीज़ पहली बार आपने देखी हो, कहीं से खोजी हो, वो इन्वेंशन कहलाता है। और डिस्कवर और इन्वेंशन में यही डिफरेंस होता है। इस क्वेश्चन से बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं, तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, ठीक है, क्योंकि सभी को पता होगा, जितने भी मैथ्स वाले बच्चे हैं सबको पता होता है। हाँ, ये बीटेक वाले जो बच्चे होते हैं ना, वो पूछ रहे थे कि हमें क्या पढ़ना है, क्या पढ़ना है, तो आपके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ट्वेल्थ के सब्जेक्ट्स को आप तैयार करेंगे, ओके, मैथ्स को ज़रूर से पढ़ेंगे। तो ये आपको समझ में आ गया होगा इन्वेंशन और डिस्कवर में क्या डिफरेंस होता है। इन्वेंशन में आप कोई चीज़ पहली बार देख रहे हो, पहली बार उसको यूज़ कर रहे हो, किसी चीज़ का पहली बार आपने जो है इन्वेंट किया किसी चीज़ को, तो वो किया था ब्रह्मगुप्त ने ज़ीरो को, और उसको डिस्कवर किसने किया था, यानी कि वो चीज़ पहले से मौजूद थी लेकिन उसे कोई जानता नहीं था, तो उसको जनता के सामने लाया, लोगों के सामने लाया, वो थे आपके आर्यभट्ट। क्लियर है? नेक्स्ट है श्रीनिवास रामानुजन के बारे में, थोड़ी सी गलती हो गई थी, देख सकते हैं आप यहाँ पे मैंने कट मारा हुआ है। तो श्रीनिवास रामानुजन के विषय में सभी लोगों को पता होगा, ये एक इंडियन मैथमेटिशियन है, ठीक है, और देख सकते हैं आप इनकी जो डेट ऑफ बर्थ 22 दिसंबर 1887 से ये कब तक रहे, ट्वेंटी सिक्स ऑफ अप्रैल 1920, ठीक है ना। और अचीवमेंट्स इनके क्या हैं, अचीवमेंट्स हैं इनके number theory and mathematical analysis, तो ये इनके अचीवमेंट रहे हैं। और रामानुजन को जो है, क्योंकि ये इंडियन मैथमेटिशियन हैं और इन्हें जो है क्यों जाना जाता है इसके विषय में आपको पता होगा। एक नंबर है 1729, यानी कि 1729, जिसे हम लोग कहते हैं हार्डी रामानुजन नंबर, ठीक है, इसे हम लोग कहते हैं हार्डी रामानुजन नंबर। और ऐसा क्यों कहते हैं, तो ये है क्योंकि जो 1729 है ये एक स्मॉलेस्ट नंबर है expressed by sum of two cubes in two different ways, यानी कि 1729 एक ऐसी छोटी संख्या है, सबसे छोटी संख्या है जिसे हम एक्सप्रेस कर सकते हैं सम ऑफ टू क्यूब्स, यानी कि दो नंबर के क्यूब्स के सम में, ठीक है, दो डिफरेंट तरीकों से। कैसे कर सकते हैं, देखो 1 का क्यूब और 12 का क्यूब दोनों को हम ऐड करेंगे तो 1729 मिलेगा। नेक्स्ट है 9 का क्यूब और 10 का क्यूब, दोनों को ऐड करेंगे तो 1729 मिलेगा, जो कि आपको दिख रहा होगा। इसीलिए 1729 को हार्डी रामानुजन नंबर कहा जाता है, क्योंकि ये जो है स्मॉलेस्ट नंबर है जिसे हम दो क्यूब्स के सम में क्या कर सकते हैं, दो डिफरेंट डिफरेंट तरीकों से प्राप्त करते हैं, इसीलिए इसे हार्डी रामानुजन नंबर कहा जाता है। क्लियर है यहाँ तक?
नेक्स्ट है also known as a taxi cab number 1729 को टैक्सी कैब नंबर भी, इसके पीछे एक छोटी सी स्टोरी है, ठीक है। तो इसी से रिलेट करते हुए एक छोटी सी स्टोरी है, उस टैक्सी कैब का जो है वो नंबर जो है 1729 था, तो उसी पे ये एक स्टोरी है और वहीं से ये नंबर निकल करके आई है। तो ये आप जानिएगा कि इसे एक टैक्सी कैब नंबर भी कहते हैं। तो नेक्स्ट चीज़ आपको बता दूँ कि नेशनल मैथमेटिक्स डे मनाया जाता है 22 दिसंबर को, जो कि रामानुजन की डेट ऑफ बर्थ कही जाती है, ठीक है। आपको पता है 22 दिसंबर को नेशनल मैथमेटिक्स डे सेलिब्रेट किया जाता है और ये जो है कब से मनाया जा रहा है, 2012 से मनाया जा रहा है। तो जो 2012 में उनकी 125वीं बर्थ एनिवर्सरी है तब से ये मनाया जा रहा है। तो ये आपको मालूम हो गया। फिर आप देख सकते हो मैंने यहाँ ऊपर थोड़ा सा लिखा हुआ है बीसी और एडी, तो ये आपको पता होगा कि ईयर को जो है डिनोट करते हैं। तो बीसी और एडी मैंने फुल फॉर्म लिखा है, बीसी बिफोर क्राइस्ट और एडी लिखा है एनो डोमिनी यानी in the year of Lord, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं पाइथागोरस थ्योरम को। तो पाइथागोरस थ्योरम सबको पता है। पाइथागोरस थ्योरम में मैंने यहाँ पे जो लिखा हुआ है कि ये बौधायन ने प्रूफ किया था बिफोर पाइथागोरस, यानी कि हम जानते हैं पाइथागोरस थ्योरम जो है वो पाइथागोरस ने जो है लाया था, ये सभी पढ़ते हैं, लेकिन उनसे पहले जो है बौधायन ने इसे प्रूफ किया था पाइथागोरस थ्योरम को। इसे ध्यान रखिएगा क्योंकि पाइथागोरस के नाम से है तो सभी लोग इसका आंसर पाइथागोरस ही देते हैं। नेक्स्ट आपका आता है प्रोबेबिलिटी, ठीक है। मैथ्स में जो बाकी सारे छोटे मोटे क्वेश्चंस वो ओरल पूछ लेते हैं, परसेंटेज के और भी बहुत सारे क्वेश्चंस वो पूछ लेते हैं ओरली, ठीक है, एडिशन, सब्ट्रैक्शंस, बाकी बहुत सारे, लेकिन आ, ये चीज़ें जो डेफिनेशन में जितना है ये पूरा मैंने कवर किया हुआ है यहाँ पे। प्रोबेबिलिटी क्या होती है, the chance that something will happen, कोई चीज़ होने की जो संभावना होती है ना वही प्रायिकता कहलाती है, यानी कि प्रोबेबिलिटी कहलाती है। नेक्स्ट आता है the number of occurrences of a target event divided by number of occurrences plus the number of failure of occurrences. तो प्रोबेबिलिटी क्योंकि एक फॉर्मूला है, नॉर्मली आप प्रोबेबिलिटी को शो कर सकते हैं the chance that something will happen, कोई चीज़ होने की जो संभावना होती है वो प्रोबेबिलिटी कहलाती है, ठीक है। और यहाँ पे मैंने लिखा है रेट ऑफ चेंज, यानी कि कोई चीज़ कितनी तेज़ी से चेंज हो रही है, ठीक है, किसी के रिस्पेक्ट में। तो डिफ्रेंसिएशन मेरे से पूछा गया था, ये मैं बताऊँ आपको, तो मेरे से पूछा गया था डिफ्रेंसिएशन में क्या होता है, क्या करते हैं डिफ्रेंसिएशन में। तो process of finding the derivative और rate of change of a function, ठीक है, कि आपको कोई दिया हुआ है, ठीक है, उसके डेरिवेटिव को फाइंड करने का एक प्रोसेस होता है डिफ्रेंसिएशन, ठीक है, या फिर rate of change of a function. तो इसी को मैंने लिखा है रेट ऑफ चेंज का मतलब कोई भी चीज़ जो है कितनी तेज़ी से चेंज हो रही है किसी चीज़ के सापेक्ष या किसी चीज़ के रेस्पेक्ट में, वही डिफ्रेंसिएशन होता है। और डिफ्रेंसिएशन में मैथ्स में हम लोग यही निकालते हैं। तो अगर आपको इससे बेटर कहीं कुछ मिल जाता है डिफ्रेंसिएशन को एक्सप्लेन करने का, वो पूछ देते हैं, ठीक है। डिफ्रेंसिएशन और इंटीग्रेशन में हम करते क्या हैं, दोनों में डिफरेंस क्या है।
ठीक है, तो ये पता होना चाहिए। Now integration, तो process of computing an integral, ठीक है, या फिर आप कह सकते हो इंटीग्रेट करना मतलब क्या होता है कि किसी चीज़ को सम करना, कलेक्ट करके सम करना, या फिर छोटे-छोटे भाग में किसी चीज़ को पहले डिवाइड करके उसको ऐड कर लेना, छोटे-छोटे भाग में डिवाइड करके सम करना क्या होता है, इंटीग्रेशन कहलाता है। ठीक है, तो डिफ्रेंसिएशन और इंटीग्रेशन में ये चीज़ आप ज़रूर से पढ़ेंगे, ज़रूर से पढ़ लेंगे, और साथ में ये भी पढ़ेंगे जो आपका सब्जेक्ट होता है ना, उस सब्जेक्ट को पढ़ा क्यों जाता है, उस सब्जेक्ट में हम किस चीज़ को पढ़ते हैं। सभी लोगों के लिए है ये, सिर्फ मैथ्स के स्टूडेंट के लिए नहीं है, इसको ध्यान रखिएगा। मैं आपको एक चीज़ बता दूं, जो चीज़ें मैं बता रही हूँ ना, ये पूरा निचोड़ है, ठीक है, सिर्फ डेफिनेशंस वगैरह का, मैंने क्वेश्चन आंसर के लिए नहीं कहा है, सम तो वो कहीं से भी पूछ सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आता है आपका स्टैटिस्टिक्स से कुछ पार्ट है, मीन पता होगा आपको, एवरेज ऑफ नंबर्स होते हैं। ठीक है, जितने भी नंबर्स हमें दिए हों सभी को ऐड करके उनके नंबर्स को काउंट करके हम उनसे डिवाइड कर देते हैं, वो निकल जाता है मीन। नेक्स्ट आता है मीडियन। तो मीडियन मतलब क्या होता है, जो मिडिल नंबर। अब ये डिपेंड करता है कि अगर हम मीडियन निकाल रहे हैं तो सम ऑड है कि इवन है, इसके अकॉर्डिंग हम मीडियन निकालते हैं। ठीक है, अगर दो नंबर बीच में हो तो उनका हम एवरेज ले लेते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा, उसको पहले असेंडिंग ऑर्डर में लगाते हैं, उस हिसाब से ऑड इवन करके इसको निकालते हैं, आपको पता होगा ये चीज़। नेक्स्ट आती है बात मोड। तो जो नंबर सबसे ज़्यादा बार रिपीट होता है वो ही मोड होता है, तो इसको भी ध्यान रखेंगे। रेंज क्या होता है, all the output value of the function, ठीक है, difference of lowest and highest number जो है रेंज कहलाता है। डिफरेंट डिफरेंट तरीके से इसको हम लोग निकालते हैं स्टैटिस्टिक्स में। तो अगर आपसे सिर्फ पूछें कि रेंज होता क्या है तो आप वहाँ बता सकते हैं कि difference of lowest and highest number. ठीक है, now standard deviation. तो स्टैंडर्ड डेविएशन जैसा कि आपको पता है, अगर कोई कॉमर्स का बच्चा होगा, अकाउंट्स का बच्चा होगा, तो उसको ज़्यादा अच्छे से समझ में ये चीज़ें आएंगी, लेकिन फिर भी मैंने समझाने की कोशिश की है यहाँ पे कि अगर आपसे पूछा जाए कि स्टैंडर्ड डेविएशन में क्या होता है, तो जो भी आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, नॉर्मली एक लैंग्वेज में समझें कि जो भी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं वो कितना ज़्यादा रिस्की है, ठीक है ना। स्टैंडर्ड डेविएशन के थ्रू हम ये देखते हैं, ठीक है, यानी कि ये म्यूचुअल फंड्स की स्टेबिलिटी को शो करता है, जिसे हम सिग्मा से डिनोट करते हैं। ओके, तो ये आपको स्टैंडर्ड डेविएशन की डेफिनेशन मिल चुकी है। नेक्स्ट हम देखते हैं, नेक्स्ट हम देख लेते हैं यहाँ पे कुछ डेफिनेशंस हैं। Natural number, all the whole number except one, ये गलत लिखा हुआ है यहाँ पे मैंने, all the whole number except zero होना चाहिए यहाँ पे, ये सही कर लीजिएगा, ठीक है ना, वन नहीं है, वन तो आपका नेचुरल नंबर होता है। नेक्स्ट आपका आता है whole number, all the counting numbers are called whole number. Zero जो है एक होल नंबर है, लेकिन वो एक नेचुरल नंबर नहीं होता है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका रियल नंबर, तो set of rational and irrational numbers, ठीक है। रैशनल इरेशनल आपको पता होगा, नहीं पता होगा तो बता दे रही हूँ। ऐसे नंबर्स जो कि पी बाई क्यू के फॉर्म में लिखे गए हों और क्यू जो है not equal to zero हो, वो रैशनल नंबर कहलाता है, जहाँ पे पी और क्यू इंटीजर्स होते हैं। Irrational number Not equal to P by Q. Okay, integers क्या होते हैं, ये फ्रैक्शनल में नहीं होते हैं कभी भी, कैन बी पॉजिटिव भी हो सकते हैं, नेगेटिव भी हो सकते हैं, ज़ीरो भी हो सकते हैं। नेक्स्ट है आपका प्राइम नंबर। प्राइम नंबर क्या होते हैं, ऐसे नंबर्स होते हैं जो कि वन से और ख़ुद से जो है वो डिवाइड हो जाएं, वो प्राइम नंबर कहे जाते हैं। ठीक है, जो कि वन से और ख़ुद से डिवाइड हो जाए वो प्राइम नंबर। फॉर एग्जांपल मैं आपको बता दूं कि जैसे कि आपका थ्री फाइव सेवन, तो ये सब नंबर प्राइम है, ये वन से डिवाइड हो रहे हैं और खुद से भी डिवाइड हो रहे हैं। ठीक है, नेक्स्ट है one is not a prime because prime number has two positive divisors. ठीक है, and one has only one. One prime number नहीं होता है क्योंकि जो प्राइम नंबर की प्रॉपर्टीज़ होती हैं वो ये होती हैं कि जो प्राइम नंबर होता है उसके दो डिविजर्स होते हैं, तो वन के पास सिर्फ एक ही है, इसलिए वो प्राइम नंबर नहीं होगा। नेक्स्ट है आपका कंपोजिट नंबर, तो formed by multiplying two smaller positive integers, यानी कि एक और खुद को छोड़कर जिसके डिवाइज़र हो वो कंपोजिट नंबर होता है। जैसे कि मोर देन टू फैक्टर्स, यानी कि दो से अधिक फैक्टर्स हो जिसके, वो कंपोजिट नंबर होगा। और भी बहुत सारे नंबर हैं, तो बाकी हम बात करते हैं परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन की। तो इसको हिंदी में बोलते हैं क्रमचय संचय। तो क्रमचय का यूज़ हम क्यों करते हैं, तो क्रमचय कि हम किसी चीज़ को कितने तरीके से व्यवस्थित कर सकते हैं। ठीक है, किसी चीज़ को कितने तरीके से हम व्यवस्थित कर सकते हैं, तो यानी कि यहाँ पे जो ऑर्डर है ना वो मैटर करता है। अगर हम बात करते हैं कॉम्बिनेशन की, ठीक है, कॉम्बिनेशन की अगर हम बात करते हैं तो वहाँ पे ऑर्डर जो है वो मैटर नहीं करता। दोनों के बीच में यही डिफरेंस है, ठीक है ना। ऑर्डर मैटर नहीं करता है फॉर सिलेक्शन के लिए और एक फॉर अरेंजमेंट के लिए। तो ये है परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन। देखिए छोटी सी वीडियो है ये, बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं है, लेकिन कोशिश की गई है कि आपको अधिक से अधिक चीज़ें तुरंत से जल्दी जल्दी से रिवाइज़ करा दी जाएँ। तो इसको आप अच्छे से पढ़ेंगे और अब इसके बाद से ना, इतना पढ़ने के बाद से अब आपको क्या पढ़ना होगा, मैथ्स में ये क्विक रिवीजन था, आप और अच्छा पढ़ सकते हैं तो बिल्कुल पढ़िएगा, ठीक है। मेरी तरफ से ये छोटी सी कोशिश। इसके बाद से आप थोड़ा थोड़ा क्वेश्चंस भी लगाइएगा। क्वेश्चन इन द सेंस कि जो क्वेश्चंस जो है ओरली जो है वो जिसके आंसर आ जाते हैं, क्विकली जिसके आंसर हो सकते हैं, ठीक है। मैं बताती हूँ आपको, मेरे से एक क्वेश्चन और पूछा गया था, आ, वो क्वेश्चन मैं बता रही हूँ आपको। क्वेश्चन मेरे से पूछा गया था कि पॉइंट ज़ीरो वन और पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन में से कौन सा बड़ा है, ठीक है। पॉइंट ज़ीरो वन और point zero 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 one से कौन बड़ा है, तो क्लियर होगा, जो भी मैथ्स के स्टूडेंट होंगे और नहीं भी होंगे तो उनको पता होगा, ठीक है, कौन सा बड़ा है। और कुछ बेसिक चीज़ें मेरे से और पूछी गई थी इंटरव्यूज़ में, तो आ, मतलब मेरे से ऐसी चीज़ें पूछी गई थी ना जिसके लिए मुझे कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं थी। जैसे लोग डरते हैं, लेकिन बिल्कुल डरना चाहिए इंटरव्यूज़ से, क्योंकि आ, आप अगर नहीं डरेंगे तो आप पढ़ेंगे नहीं, सीधी सी बात है। पढ़ना चाहिए, ज़रूरी नहीं है कि सबसे नॉर्मल चीज़ें पूछ दें। और, और मैं यकीन बता रही हूँ आपको कि मेरे से वो चीज़ें पढ़ पूछी गई थी ना जो मैं पढ़ के ही नहीं गई थी, और उसमें मैं बहुत ज़्यादा कंफ्यूज भी हो गई थी। तो बाकी चीज़ें जो ये होती हैं कि आप जो जो चीज़ आप समझते हो ना कि जो चीज़ छोटी है ना, वो छोटी होती नहीं है, बस खाली कहने को छोटी होती है और छोटी चीज़ों को ही इंसान छोड़ के जाता है और वही चीज़ें वहाँ पे भूल दी जाती हैं। तो किसी चीज़ को छोटा ना समझें और पढ़ाई करते रहें। All the best to all of you ठीक है? इंटरव्यू की डेट्स भी जल्दी ही आ जाएँगी, परेशान ना हो इसके लिए, तैयारी करते रहें because तैयारी करने के लिए टाइम बहुत कम है। तो वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करिएगा और क्या चीज़ चाहिए आपको कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा, वीडियोस कैसी लग रही हैं, पढ़ने में मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा है, बिल्कुल बताइएगा। तो चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye.